झज्जर जिले से होकर गुजर रहे केएमपी के साथ से निकलने वाले Haryana rail orbital rail corridor की मुआवजा राशि को लेकर किसान एक बार फिर से झज्जर पहुंचे। यहां उन्होंने जिला उपायुक्त शक्ति सिंह से मुलाकात की और उसी पत्र का हवाला देकर कलेक्टर रेट से 200% मुआवजा ज्यादा दिए जाने की बात रखी। उपायुक्त ने किसानों की मांग को बड़े ही ध्यान से सुना और कहा कि मामला उनके संज्ञान में है और उम्मीद यही है कि किसानों के साथ किसी भी प्रकार का कोई अन्याय न हो। किसानों ने इस बारे में एक निजी कंपनी पर भी आरोप लगाया कि उसी के अधिकारियों के साथ मिलीभगत के चलते ही उन्हें उनके हक से वंचित किया जा रहा है। जबकि इस मामले में दिल्ली के हरियाणा भवन में प्रदेश के deputy CM Dushyant Chautala, rail corridor के जीएम, हरियाणा के एफसीआई और झज्जर के डीसी सहित कई अधिकारियों के साथ किसानों की जो बैठक जुलाई माह में हुई थी, उसमें यह तय हो गया था कि रेल कॉरिडोर को जो मुआवजा दिया जाएगा वह कलेक्टर रेट से 200% ज्यादा होगा। लेकिन एक निजी कंपनी के शासन और प्रशासन के साथ मिली भगत के चलते ही उन्हें उनके अधिकार से वंचित किया जा रहा है। इस बारे में किसानों के सामने ही उपायुक्त ने एसडीएम बहादुरगढ़ से भी बातचीत की और किसानों द्वारा कलेक्टर राशि का 200% ज्यादा मुआवजा बढ़ाने की बात का हवाला देकर पत्र दिखाया गया, उसका भी हवाला देकर मामले की जांच किए जाने की बात कही गई। उधर किसानों ने भी इस मामले में दो टूक कहा कि वह इस मामले को लेकर शासन और प्रशासन के अधिकारियों से मिल चुके हैं, लेकिन यदि उनके साथ अन्याय हुआ तो वह अपना मुआवजा राशि को नहीं उठाएंगे। बता दें कि केएमपी के साथ गुजरने वाले रेल ऑर्बिटर कॉरिडोर की आधारशिला पिछले दिनों फरीदाबाद में आयोजित एक कार्यक्रम में रखी गई थी। किसानों का कहना है कि उनकी मांग पूरी नहीं हुई तो किसी भी कीमत पर वह अपनी जमीन नहीं देंगे। किसानों ने सरकार पर इस मामले में रिलायंस के साथ मिलीभगत करने का आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि कंपनी के इशारे पर ही उनके साथ ऐसा बर्ताव किया जा रहा है।
डीसी साहब ने आश्वासन दिया, जो डीसी साहब को एक लेटर दिखाया था हमने, जिसमें सरकार के हस्तक्षेप है भाई 200% जो केएमपी है इसके साथ में जो रेल कॉरिडोर जा रहा है, तो इसमें प्रावधान में लिखा हुआ है भाई 200% जो ज़मीन एक बार होगी उसका 200% देने का। तो डीसी साहब ने तुरंत ये बात संज्ञान में लेते हुए एसडीएम को फ़ोन किया है, अगर अभी मुआवजे को रोका जाए और हमारा मुआवजा बढ़ कर मिलेगा तो हम संतुष्ट है, नहीं मिलेंगे तो हम इस पर फिर और बड़ी कार्रवाई करने में पीछे नहीं।
हाँ, उनकी कुछ शंकाएं थी, उसके आधार पर उनका समाधान किया गया है। एक नेशनल हाईवे जो केएमपी हाईवे है उसकी स्टेटस के बारे में एक सरकार से क्लैरिफिकेशन मांगी गई है, तो जैसे ही वो क्लैरिफिकेशन प्राप्त होती है उसके अनुसार कार्रवाई की जाएगी।